हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको आलू का चिप्स बनाने और उसे स्टोर करने का तरीका बताने जा रही हूँ। ये खाने में तो बहुत ही टेस्टी और कुरकुरी होती ही है और इसे बनाना भी आसान है। तो चलिए इस आसान और सिंपल सी रेसिपी को बनाते हैं। चिप्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है ढाई के जी सफ़ेद आलू। आप कोई सा भी आलू ले सकते हैं, लेकिन चिप्स बनाने के लिए सफ़ेद आलू ही अच्छा होता है। तो हम सबसे पहले आलू को छील लेते हैं। सारा आलू छीलकर मैंने प्लेट में रख लिया है। अब हम इसे काटेंगे। काटने के लिए मैंने यहाँ पर चिप्स कटर लिया है। अब हम इस कटर से ही आलू को काट लेते हैं। हम आलू को इस तरह से काटते जाएँगे और पानी में डालते जाएँगे, नहीं तो इसमें बहुत ही जल्दी कालापन आने लगता है। अब हम आलू को काटने के बाद इसे दो तीन बार अच्छा से रगड़ रगड़ कर धोकर साफ़ कर लेंगे। आलू को मैंने धोकर साफ़ कर लिया है। अब हम इसे बॉईल करेंगे। कटे हुए आलू को बॉईल करने के लिए मैंने यहाँ पर आधा पतीला पानी गैस में चढ़ा दिया है। पानी अब बॉयल होने लगा है तो हम इसमें डाल देते हैं नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं। अब हम कलर के लिए इसमें डाल रहे हैं एक चम्मच हल्दी पाउडर। ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो ही डालें। अब हम एक बार पानी को चला लेते हैं और गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और पानी को बढ़िया से उबलने देंगे। पानी अब अच्छा से उबलने लगा है तो हम सारा आलू को इसमें धीरे धीरे करके डाल देंगे। आलू को पतीले में डालने के बाद मैंने गैस का फ्लेम हाई ही रखा है। हमें इसे सत्तर परसेंट पकाना है तो हम इसे पहले पकने देते हैं। आलू को पकते हुए सत्रह मिनट हो गया है। अब हम इसे चेक करके देखते हैं कि आलू हमारा पका कि नहीं। आप देख सकते हैं आलू हाथ से टूट रहा है तो ये पक चुका है। हमें इसे इतना ही पकाना है। अब हम आलू को एक छन्नी में छान कर इसे बाहर निकाल लेंगे।
आलू को छानने के बाद इसे धूप में सुखाना पड़ता है तो मैंने छत पर एक सूती का कपड़ा बिछा लिया है और सभी आलू को मैंने उस पर रख दिया है। अब हम एक एक करके सारा आलू को इसमें फैला देंगे ताकि आलू हमारा अच्छा से सूख जाए। उसके बाद हम आपको दिखाएँगे। अब आप देख सकते हैं आलू हमारा कितना अच्छा से सूख कर चिप्स बन गया है। इसे सूखने में दो दिन का समय लगा है। अब हम इसे आपको तलकर दिखाते हैं। चिप्स तलने के लिए मैंने कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था। तेल अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए। अब हम चिप्स को तेल में डालेंगे और तुरंत ही इसे तेल से बाहर निकाल लेंगे। चिप्स को मैंने तलकर प्लेट में रख लिया। आप देख सकते हैं ये कितना कुरकुरा बना है। आप चाहे तो इसे इसी तरह से खा सकते हैं, लेकिन इसे हम और भी चटपटा और टेस्टी बनाने के लिए इसमें डाल रहे हैं आधा चम्मच के करीब काला नमक, आधा चम्मच के करीब चाट मसाला और आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर। अब हम इसे हाथ से ही अच्छा से मिक्स कर लेंगे। अब लीजिए टेस्टी चटपटा चिप्स हमारा खाने के लिए तैयार है। आप चाहें तो इसे दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। आप इस सूखे हुए चिप्स को कोई भी एयर टाइट कंटेनर में रखकर साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं। आपका जब मन करे आप इसे तलकर खा सकते हैं, ये जल्दी ख़राब नहीं होगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.